हेलो नमस्ते, I am Deepali Goyal, स्वागत करती हूँ आप सभी का science magic पर। तो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? I hope सब फिट एंड फाइन होंगे। तो आज की क्लास जो है अगेन हम लोग ले आए हैं Haryana police कांस्टेबल को, ठीक है। आप सबकी डिमांड पे मैंने ये सीरीज़ चलाई थी, लेकिन क्वेश्चन पेपर्स इतने ज़्यादा थे कि भाई मैं करवाते करवाते <laughs> बोर हो गई हूँ, ठीक है। अब बस हमारे पास बचे हैं पाँच क्वेश्चन पेपर्स और फिर हमारा मेल कांस्टेबल या फिर मैं बोलूँ Haryana police कांस्टेबल, ये सारे सोल्यूशन कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। टोटल आप जानते हैं कितने सारे एग्ज़ाम हुए थे, तीन दिन एग्ज़ाम चले, तीनों दिन दो दो शिफ्ट में एग्ज़ाम हुए और हर एग्ज़ाम के चार चार पेपर थे, यानी कि आप समझ रहे हो टोटल ट्वेंटी फोर क्वेश्चन पेपर थे हमारे पास, जिसमें से नाइनटीन क्वेश्चन पेपर हम खत्म ख़त्म कर चुके हैं। हमने इकतीस अक्टूबर के सुबह और शाम के आठ पेपर ख़त्म कर दिए, एक नवंबर के सुबह और शाम के आठ पेपर ख़त्म कर दिए, यानी कि सोलह ये हो गए। और उसके अलावा हमने दो नवंबर के सुबह के तीन पेपर कवर कर दिए हैं, यानी उन्नीस पेपर हम कर चुके हैं। बचा है हमारे पास दो नवंबर का शाम का पेपर, सॉरी सुबह के फोर्थ, सुबह का फोर्थ पेपर और शाम के चार पेपर, यानी पांच क्वेश्चन पेपर्स, और फिर हमारी Haryana police कांस्टेबल की सीरीज़ ख़त्म और वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस ख़त्म। और एक बात मैं फ्री फिर से क्लियरली बोल रही हूँ कि इन ये जो Haryana police कांस्टेबल हुआ है ना, इसमें जितने क्वेश्चन प्लांट किंगडम से आए हैं ना, उतने किसी टॉपिक से आए ही नहीं हैं। चाहे प्लांट किंगडम के सीड हो, फ्रूट हो, लीफ हो, रूट हो, फ्लावर हो, कुछ भी हो, मतलब उनकी एस्टिवेशन, उनके इन्फ्लोरेसेंस, हर जगह से क्वेश्चन आए हुए हैं। और इसीलिए मैंने प्लांट टॉपिक भी आपको थ्योरी में करवाना स्टार्ट कर दिया है। पांच पार्ट में आपको करवा चुकी हूँ और लगभग शायद एक या दो पार्ट आएंगे और प्लांट पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप पेपर Haryana police कांस्टेबल का भी कोई पेपर देख लेना, आप यूं यूं बना दोगे पेपर को, ठीक है। चलिए अब देरी नहीं करते हैं, पेपर शुरू करते हैं। हम लोग कर रहे हैं दो नवंबर दो हज़ार इक्कीस का मॉर्निंग का फोर्थ पेपर, ठीक है। चलिए साइंस देखते हैं इसमें कहाँ पर हमें दिखती है। यस, तो पहला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास, देखिए क्या कह रहा है, फूंड वाले कृमि किसकी विशेषता है? फूंड यानी कि प्रोबोसिस कह देते हैं, ठीक है, क्या कह देते हैं? प्रोबोसिस किसकी विशेषता होती है? तो जो हेमिकोडेटा होते हैं ना स्टूडेंट्स, कुछ इस प्रकार के होते हैं, ये कुछ इस प्रकार के। तो इनकी ये जो अजीब सा इनके आगे की बॉडी होती है ना, इसको कहते हैं फूंड के प्रकार की बॉडी। तो ये जो हेमिकोडेटा होते हैं वो फूंड वाले कृमि कहलाते हैं। ऐसे कृमि यानी कि ऐसे वॉर्म, ऐसे वॉर्म जो कि फूंड वाले होते हैं वो कहलाते हैं कौन? हेमिकोडेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास साइंस का क्या आ रहा है, देखिए यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव हमें दिख रहा है, निम्न में से कौन सा सूखे डेहिसेंट फल का प्रकार है, यानी कि ड्राई डेहिसेंट फूड बोल रहा है ये, ठीक है। अगेन ये वही देखिए सूखा फूड अगर ये बोल रहा है तो सीधी सीधी फली जो होती है ये सूखे डेहिसेंट फ्रूट होते हैं, अफ फोर्टी बोल देते हैं इसे, ठीक है। इसकी डिटेल भी मैं आपको बोल रही हूँ, प्लांट किंगडम जब खत्म होगा ना तो आप हर क्वेश्चन बना पाएंगे, ठीक है। इसका आंसर चला जाएगा सिलिका या फली, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन साइंस का हमारे पास है क्वेश्चन नंबर सेवन, मैग्नीशियम और सल्फर डैश है। मैग्नीशियम और सल्फर क्या है? तो देखिए मैग्नीशियम और सल्फर जो होते हैं वो हमारी बॉडी के लिए मैक्रो, हमारी बॉडी के लिए नहीं एक्चुअली प्लांट्स की बॉडी के लिए मेनली मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं, यानी कि ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो प्लांट्स को ज़्यादा अमाउंट में चाहिए होते हैं, ठीक है। आप तो जानते ही हैं कि पौधों की पत्तियां जो होती है वो हरी होती है मैग्नीशियम की वजह से, है ना। जैसे हमारा रक्त लाल होता है लोहे की वजह से, पौधों की पत्तियां हरी होती है मैग्नीशियम की वजह से। तो मैग्नीशियम पौधों के लिए बहुत ज़रूरी है, यानी उन्हें ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए। तो मैग्नीशियम तो सीधा सीधा ही आपको पता लग गया मैक्रो न्यूट्रिएंट है। मैक्रो का मतलब बड़ा, यानी जो ज़्यादा बड़ा भी हो और ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए हो। तो पौधों को वृहद पोषक तत्व है मैग्नीशियम और सल्फर दोनों ही पौधों की ग्रोथ के लिए, ठीक है। चलिए, जैसे हमारे अंदर मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, पौधों में है मैग्नीशियम और सल्फर। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास साइंस का जो कि हमें देखने को मिल रहा है वो कौन सा है भाई? तो यहाँ पर आपको रीजनिंग देखने को मिल रही है। यस, तो क्वेश्चन नंबर आ गया 15। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए, एक इलेक्ट्रॉन एक चुंबकीय क्षेत्र में इसके लंबवत कोण प्रविष्ट होता है। यानी कि देखिए चुंबकीय क्षेत्र किस तरफ है? इस तरफ है, और इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। लंबवत का मतलब 90 डिग्री पे आ रहा है। तो आगे क्या बोला गया है, जैसे कि चित्र में दिखाया गया है, इलेक्ट्रॉन पर कार्यरत बल की दिशा होगी। तो भाई इलेक्ट्रॉन पर फोर्स कहाँ पे लगेगा, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। तो देखिए ये क्वेश्चन निकलेगा आपका फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से। देखिए अगर आप अपने लेफ्ट हैंड को देखेंगे तो इसको देखिए ऐसे समझिएगा, हमारे लेफ्ट हैंड में हमारा एक होता है थंब, एक होती है फर्स्ट फिंगर, ठीक है, और फिर होती है सेकंड फिंगर। तो अगर उस तरीके से आप देखेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा थंब हो गया, ये फर्स्ट फिंगर हो गई और ये सेकंड फिंगर हो गई। यहाँ पर आप इमेजिन नहीं कर पाओगे एक्चुअली क्या होता है, ये तीनों ना 90 डिग्री पे होती है, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है, देखिए जो हमारा थंब होता है वो हमें किसका किसकी दिशा देता है, वो हमें देता है बल की दिशा, यानी फोर्स की दिशा, ठीक है। अगर फर्स्ट फिंगर की बात करें तो ये हमें देता है मैग्नेटिक फील्ड, यानी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ठीक है, यानी कि उसका डायरेक्शन देता है। और जो सेकंड फिगर है फिंगर है, ये हमें करंट की डायरेक्शन देता है, ठीक है, ये होता है। अब आप अपने हाथ को लगाइए इस शेप में, आप अपनी जो आपका देखिए चुंबकीय क्षेत्र कहाँ पे है, इस तरफ, यानी कि अपनी पहली उंगली को आपको इस डायरेक्शन में अपना पकड़ना है, ठीक है। उसके बाद इसने क्या बोला, इलेक्ट्रॉन नीचे है तो करंट कहाँ होगा, देखो जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन होते हैं उसके अपोजिट करंट होता है, यानी करंट ऊपर होगा, यानी कि आप सीधे सीधे अपनी पहली उंगली को इस डायरेक्शन में लगाइए और अपनी सेकंड फिंगर को सेकंड फिंगर को ऊपर के डायरेक्शन में लगाइए, तो आप देख पाएंगे आपका थंब अंदर की तरफ जाएगा, ठीक है, पेज के अंदर की तरफ जाएगा आपका थंब। तो इसका आंसर क्या आ गया, इसका आंसर आ गया पृष्ठ के भीतर, ठीक है। जब भी हम बोर्ड पे क्लास लेंगे तो इस तरीके का क्वेश्चन रख लेंगे आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी दिक्कत ना हो, मैं आपको क्लियरली समझा दूंगी ये चीज़, ठीक है। और मैग्नेटिक फील्ड अभी चैप्टर हमने करना ही है, चुंबकत्व, वहाँ पर ये और अच्छे से डिस्कस हो जाएगा। सिंपल कुछ भी नहीं करना, मैं फिर बता रही हूँ।
जो हमारा थंब होता है यानी अंगूठा होता है वो हमें बल की दिशा देता है। जो हमारी पहली उंगली होती है, फर्स्ट फिंगर होती है, वो हमें मैग्नेटिक फील्ड यानी बी की दिशा देती है, और सेकंड उंगली जो होती है वो हमें करंट की दिशा देती है, ठीक है। और यहाँ पर हमें इलेक्ट्रॉन की दिशा दी हुई थी, तो हमेशा करंट इलेक्ट्रॉन के अपोजिट चलता है, ठीक है, करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट चलता है। तो बस इस तरीके से हमने आंसर निकाल दिया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं साइंस का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या आता है, तो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है, the thermal decomposition of H I on gold surface is an example of dash order reaction. स्वर्ण परत पर एच आई का उष्मीय अपघटन डैश क्रम की अभिक्रिया का उदाहरण है। देखिए ये क्या कह रहा है, सोने के ऊपर हम क्या करते हैं, एच आई का डिकम्पोजिशन करवाते हैं, ठीक है, हीट की प्रेजेंस में। थर्मल है क्योंकि थर्मल मतलब हीट की वजह से, ठीक है। तो इसे कौन सा ऑर्डर रिएक्शन कहते हैं, तो इसे कहते हैं जीरो ऑर्डर रिएक्शन हो गया ये। ऐसा क्यों? देखो अगर इस रिएक्शन को बताऊं मैं, देखिए आपको मैंने क्या बोला, देखो गोल्ड है हमारे पास और गोल्ड, ये मान लीजिए गोल्ड की परत है, इसके ऊपर हम एच आई को डीकम्पोज करवा रहे हैं, ठीक है। अब हम इस रिएक्शन में क्या होता है, देखो एच आई गोल्ड की मदद से डिकम्पोज होता है, लेकिन जैसे ही गोल्ड का सरफेस कवर हो जाएगा ना, उसके बाद एच आई डिकम्पोज नहीं होगा। यानी हम कितना मर्जी एच आई देते जाएं, कितना मर्जी एच आई हम देते जाएं, लेकिन उस एच आई की बढ़ती हुई कंसंट्रेशन का प्रभाव किस पर नहीं पड़ेगा, रिजल्ट पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो तो निर्भर करता है इस गोल्ड के ऊपर। तो जब ऐसा होता है ना कि हमारे रिएक्टेंट के ऊपर निर्भर नहीं करता प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, तो उस ऑर्डर रिएक्शन को जीरो ऑर्डर रिएक्शन कहते हैं। ये निर्भर नहीं करता एच आई की कंसंट्रेशन पे, ठीक है। तो एच आई जितना मर्जी बढ़ा लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि ये शून्य ऑर्डर रिएक्शन है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 19 क्या है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी मानव निर्मित परिस्थितिकी तंत्र है, यानी कि which which of these are example of man made ecosystem, यानी जो मैन ने बनाया है, इंसान ने बनाया है। तो वेटलैंड यानी आर्द्र भूमियाँ, ये तो नेचुरल होती है, फॉरेस्ट यानी जंगल, ये भी नेचुरल है, एस्चुरी भी नेचुरल होती है, क्रॉप फील्ड यानी खेत जो होते हैं वो ज़मीन के ऊपर खेत कौन बनाता है, इंसान बनाता है, उसे उपजाऊ बनाता है, ठीक है, उस पर खुदाई करके, तो खेत हो गया या फिर पोंड हो गया या फिर जो एक्वेरियम होते हैं जहाँ पे मछलियों को रखा जाता है, जू हो गया, ये सब क्या होते हैं, ये सब मानव निर्मित परिस्थितिकी तंत्र होते हैं। तो आंसर चला गया सी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है question number 21, malignant malaria dash के द्वारा होता है। मैलिग्नेंट का मतलब होता है खतरनाक, जो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो, तो वो मलेरिया किससे होता है? तो देखिए आपको ये तो पता है कि मलेरिया जो होता है वो प्लाज्मोडियम से होता है, ठीक है। तो सीधे सीधे आंसर लगा दो ऑप्शन बी प्लाज्मोडियम। अब जब इसने मैलिग्नेंट बोल दिया ना, तो याद रखिएगा मैलिग्नेंट होता है प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम की वजह से। यहाँ पर फैल्सीपैरम पे ध्यान रखना है आपको, ठीक है। वैसे तो कोई खास बात नहीं है, आपको कोई और कंफ्यूजन मिलेगी नहीं, सीधे प्लाज्मोडियम याद रखोगे वो भी वो भी बिल्कुल सही जाएगा। हम बहुत बार पढ़ चुके हैं कि प्लाज्मोडियम जो होता है उसी की वजह से मलेरिया होता है और मलेरिया फैलता है मादा एनाफिलीज मच्छर की वजह से। ये बात हमने बहुत बार डिस्कस कर ली है। इसके अलावा आप ये भी जानते हैं कि प्लाज्मोडियम जो होता है वो प्रजनन कैसे करता है, तो वो मल्टीपल फीजन से यानी बहुविखंडन से प्रजनन करता है। ये बात भी आप अच्छे से जानते हैं, हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या आ रहा है, देखते हैं साइंस का। यहाँ पर हमें रीजनिंग दिख रही है। यस, क्वेश्चन नंबर 29 आ गया है हमारे पास साइंस का। अगेन देखिए क्या कह रहा है, वह जैविक प्रक्रिया जिसमें एक जीव अपने जैसे संतानों को जन्म देता है, the biological process in which an organism give rise to young ones similar to itself. अब देखिए यहाँ पर इसने क्या बोला है, बायोलॉजिकल प्रोसेस जिसमें कि एक ऑर्गेनिज्म अपने जैसे यंग वंस को जन्म देता है, यानी कि ऑफ स्प्रिंग बना रहा है। यहाँ पे क्लोन नहीं बोला, यहाँ पे एकदम डिट्टो कॉपी नहीं बोला इसने, बस ये बोला है अपने जैसे संतान बनाता है। तो रिप्रोडक्शन यानी प्रजनन या जनन बोल लो, एक ही बात है। ये क्या करता है, रिप्रोडक्शन वो फिनोमिना होता है जिससे कि एक इंसान या कोई भी एक ऑर्गेनिज्म, एक जीव जो है वो अपने जैसे ऑर्गेनिज्म को बनाता है, ठीक है। और इसके अलावा आपको ट्रांसडक्शन दिख रहा है, ये प्रोटीन में होता है। प्रोडक्शन यानी कुछ भी प्रोड्यूस करना, इवोल्यूशन यानी कि उद्विकास, ठीक है। तो ये सारे आंसर्स गलत चले जाएंगे, आंसर जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन साइंस का हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 37 हमें दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर 37 हमें कहता है अयुग्मित इलेक्ट्रॉन द्वारा घेरे गए ऋणायन स्थान हैं। The anionic sites occupied by unpaired electrons are called. तो जो अनपेयर्ड, देखो जब हम स्ट्रक्चर्स पे जाते हैं ना केमिस्ट्री के अंदर, सॉलिड स्टेट वगैरह के चैप्टर में हम तो पढ़ते हैं ये चीज़ इलेवन ट्वेल्थ में, देखो क्या होता है जब हम स्ट्रक्चर्स में जाते हैं तो जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं ना वो कुछ जगहों पर जाके इकट्ठे होने लग जाते हैं, ठीक है। मतलब वो जगह ढूंढते हैं कि यहाँ पर हम जाके बैठेंगे, तो उस जगह को क्या कहते हैं जहाँ पर एनायनिक साइट यानी कि जहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जाके बैठते हैं उसे बोलते हैं एफ सेंटर। क्या बोलते हैं? एफ सेंटर बोलते हैं उसे, जहाँ पर एनायनिक इलेक्ट्रॉन जाते हैं, ठीक है। और ना इन्हीं एफ सेंटर को कलर सेंटर भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? कलर सेंटर, ठीक है, एक और नाम है इनका। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास साइंस का ढूंढते हैं क्या है हमारे पास, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चन आए हुए हैं इस पेपर में साइंस के और लगातार आए हुए हैं, एक दो एक दो छोड़ के ही, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन ढूंढते हैं हम लोग साइंस का। आर्टिकल से भी क्वेश्चन आया हुआ है, ओके। तो ये हमारे पास एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है। देखिए एरवीनिया कैरोटवोरा कोजेस, एरवीनिया कैरोटवोरा जो है उससे क्या बीमारी होती है, तो सॉफ्ट रोट की बीमारी होती है, ठीक है। ये हमारा एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है, बीमारियों का, पौधों की बीमारियों का क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साइंस का और क्वेश्चन ढूंढते हुए, तो आई थिंक और क्वेश्चन साइंस का मिलना थोड़ा मुश्किल है। यस, तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन मिल गया भाई। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर 59 हमें कह रहा है the exoskeleton of cockroach is made up of. Cockroach का बही कंकाल किसका बना होता है? तो कॉकरोच का बही कंकाल काइटिन का बना होता है। काइटिन ये आपने फंगस की वॉल में भी पढ़ा था और मैंने आपको कॉकरोच चैप्टर करवाया है, मतलब कॉकरोच चैप्टर नहीं, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म करवाया है, वहाँ पे मैंने अच्छे से बताया है कि कॉकरोच की बाहरी परत जो होती है वो काइटिन की बनी होती है। किसकी? काइटिन की। एक्सोस्केलेटन बही कंकाल किसका बना होता है? काइटिन का। ठीक है, चलिए चिटिन भी बोल देते हैं इसे कुछ लोग, ठीक है, कोई बात नहीं है, चिटिन काइटिन एक ही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर 67 हमें दिख रहा है, परिस्थितिकी का बोल लीजिए इसे या फिर एग्रीकल्चर का बोल लीजिए। यदि नंगी चट्टानों पर उत्तरावर्तन होता है इसे डैश कहते हैं। If succession occur on a bare rock it is known as. देखो जब नई नई चट्टान से के ऊपर सक्सेशन किया जाता है, ठीक है, यानी कि उसके ऊपर दोबारा से आ, मतलब उससे उपजाऊ बनाने की कोशिश की जाती है, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे प्राइमरी सक्सेशन बोलते हैं। ठीक है, प्राथमिक उत्तरावर्तन बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, तो क्वेश्चन नंबर 76 हमें दिख रहा है, after karyogamy the fertilised egg become which structure. Karyogamy के बाद, कैरियोगेमी मतलब न्यूक्लियस का मिलना, ठीक है, जब न्यूक्लियस मिल जाते हैं तो उसके बाद अंडे का क्या बन जाता है? तो देखो भाई, जब मेल न्यूक्लियस फीमेल ओवा के साथ मिले तो फ्यूजन के बाद क्या बनता है? जाइगोट ही तो बनता है ना। मेल सेल और फीमेल सेल जब मिलते हैं उसके बाद जाइगोट बनता है, फर्टिलाइजेशन हो जाती है, यानी निषेचन हो गया। और यहाँ पर इसने बोला है ना, after karyogamy fertilised egg becomes which structure, तो जाइगोट बन जाएगा। ठीक है, देखो ओवरी के अंदर तो वो है ही, पोलन सेक से तो मेल गेमीट आया है, एम्ब्रियो जो है वो उसके बाद बनेगा, जाइगोट के भी बाद एम्ब्रियो बनेगा, तो आंसर आएगा जाइगोट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारे पास साइंस का, तो यहाँ पर ये पेपर हो गया है ख़त्म, यानी कि साइंस के पेपर, साइंस के क्वेश्चन भी हो गए हैं इस पेपर में ख़त्म। तो चलते हैं अगले पेपर के ऊपर। नेक्स्ट पेपर आ गया हमारे पास 2 नवंबर का इवनिंग शिफ्ट का पहला पेपर। ठीक है, यानी कि अब हमारे पास सिर्फ 4 पेपर बचे हैं और 4 पेपर के बाद हमारी ये हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की जो सीरीज़ है ये हो जाएगी ख़त्म। चलिए तो जल्दी जल्दी क्वेश्चन ढूंढते हैं साइंस के इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर 6 हमें दिख रहा है साइंस का। देखिए क्या कह रहा है ये, which of the following is a water conducting tissue in plants. निम्नलिखित में से कौन से पादपों में जल संवाहक ऊतक है? तो देखिए जल कौन हमारे देखो प्लांट्स के अंदर दो टाइप के टिश्यू होते हैं, एक होता है पानी ट्रांसपोर्ट करने वाला, एक होता है खाना ट्रांसपोर्ट करने वाला। और पानी को ट्रांसपोर्ट करने वाला कहलाता है जाइलम और खाने को ट्रांसपोर्ट करवाने वाला फ्लोएम। इसके अलावा कोलनकाइमा क्या देता है, उसे फ्लेक्सिबिलिटी देता है यानी लचीलापन देता है, पेरेन्काइमा स्टोरेज करता है, और एक और होता है स्क्लेरेन्काइमा, वो उसे स्टिफनेस देता है यानी स्ट्रॉन्ग बनाता है। ठीक है, चलिए तो जाइलम इसका आंसर चला गया, ये एक परमानेंट टिश्यू होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, देखिए ये क्वेश्चन बड़ा सिंपल आया हुआ है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कहाँ हुई, देख लीजिएगा, ठीक है। ये जो पीडीएफ है मैंने ये चैनल पे डाल दिया है, telegram channel पे डल चुका है ये पीडीएफ, आप वहाँ पर देख सकते हैं विद आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। देखिए cardiac muscle tissue is a contractile tissue present only in, हृदय पेशी ऊतक एक सिकड़ा हुआ ऊतक है जो केवल निम्न में मौजूद होता है। तो देखिए हृदय पेशी ऊतक है, नाम में ही हृदय है, तो ये सिर्फ और सिर्फ दिल यानी हार्ट में ही होता है, ठीक है, लंग्स के अंदर नहीं होता भैया, सिर्फ हार्ट के अंदर जो टिश्यू होता है वो होता है कार्डियक मसल का टिश्यू। कार्डियक शब्द ही हार्ट के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। मसल टिश्यू तीन टाइप के होते हैं, एक होता है स्केलेटल यानी कंकालीय, एक होता है स्मूथ, ठीक है, यानी मृदु, और तीसरा होता है कार्डियक। स्केलेटल होता है हड्डियों के ऊपर, स्मूथ होता है अंगों के अंदर जैसे कि पेट के अंदर या लंग्स के अंदर बोल लीजिए, और कार्डियक होता है हृदय में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 आ गया, diabetes insipidus is related to which hormone. Diabetes किससे रिलेटेड है भाई? देखो डायबिटीज दो टाइप की होती है, डायबिटीज इंसिपिडस और डायबिटीज मेलिटस। तो इंसिपिडस जो होती है वो एडीएच की वजह से होती है, याद रखिएगा, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, ठीक है। या फिर इसमें आपको इसमें एक और चीज़ याद रख सकते हैं, वैसोप्रेसिन, ठीक है। अगर ऑप्शन में एडीएच नहीं होता ना तो वैसोप्रेसिन भी आंसर चला जाता, ठीक है। इसके अलावा जो इंसुलिन होता है वो डायबिटीज़ मेलिटस के लिए होता है। इंसिपिडस जब बोल दिया ना, यानी ये ब्रेन से, हाइपोथैलेमस से रिलेटेड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर एडीएच आंसर जाएगा। ऑक्सीटोसिन क्या है, ये मिल्क सिक्रीटिंग हार्मोन होता है। एफएसएच जो होता है ये सेक्स हार्मोन होता है एक तरीके का, जो ओव्यूल बनाने में मदद करता है, अंडा बनाने में मदद करता है फीमेल को, ठीक है। Follicle stimulating hormone, answer ADH चला गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास साइंस का क्या नजर आता है हमें, यस, तो क्वेश्चन नंबर 27 हमें देखने को मिल रहा है, the most distinctive feature of echinoderms is the presence of. Echinoderms का सबसे विशिष्ट विशेषता किसकी उपस्थिति में होता है? तो देखो जो एकाइनोडर्म्स होते हैं उसके अंदर वाटर वास्कुलर सिस्टम होता है, ये उनकी खासियत है, ठीक है। तो ये इसका आंसर चला गया, ठीक है। ये सीधे सीधे मैंने क्लासिफिकेशन चैप्टर में आपको करवाया है, सीधे सीधे आंसर निकल रहा है इसका, कुछ सोचने समझने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 32, नहीं 32 नहीं है हमारे पास, या है, बिल्कुल है, 32 एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है, कोई बात नहीं। In which method the hard seed coat is ruptured और weakened by a machine hammer scalpel to break the seed dormancy. यानी कि यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि हम बीज को ज़बरदस्ती उसके कोट को तोड़ रहे हैं, चाहे हथौड़ा मार के, चाहे स्काल्पल मार के, या फिर हम उसको आ, क्या कहते हैं छुरी से, हथौड़े से या मशीन से तोड़ रहे हैं जानबूझ के, तो उसे क्या कहते हैं, उसे स्कैरिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। स्कैरिफिकेशन कहते हैं डोरमेंसी को जानबूझ के तोड़ना। चिलिंग हो गया, उसे ठंडा करना। स्ट्रैटिफिकेशन किसी चीज़ की कमी आना, और वर्नलाइजेशन तो अलग चीज़ हो जाती है, आ, मतलब ये वर्नलाइजेशन तो खुद ही ग्रोथ पीरियड में चले जाना होता है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको ऑप्शन 1 मिल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question number 36, 5 to 8% solution of acidic acid is present in water is cold. हमारे घर में जो सिरका होता है उसके अंदर 5 से 8% सोल्यूशन होता है एसिडिक एसिड का, ठीक है, यानी बहुत ही वीक एसिड होता है, ठीक है। सिरके के अंदर बहुत ही वीक एसिड होता है, तभी तो हम सिरका यूज़ कर पाते हैं ना। तो कितना होता है, 5 से 8% सोल्यूशन, और वो भी एसिटिक एसिड का, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास साइंस का है, क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, which of the following is not a parasite. निम्नलिखित में से कौन एक परजीवी नहीं है? तो देखिए टेपवॉर्म एक परजीवी है, बिल्कुल टेप की तरह होता है और ये आ, हमारी बॉडी पे अगर हमारी बॉडी में अगर आ जाता है तो हमसे न्यूट्रिशन लेता रहता है। लीवर फ्लूक हमारे लीवर में मेनली तो आ, पिग के लीवर में रहकर न्यूट्रिशन लेता है। लाइफ यानी जूँ, ये बालों में रहकर न्यूट्रिशन लेती है, इंसानों में भी, कुत्तों में, गाय में बालों में रहती है। लेकिन फीमेल मॉस्किटो यानी मादा मच्छर क्या है, ये एक परजीवी नहीं है, ये एक वेक्टर है। तो इसका आंसर चला गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन साइंस का हमारे पास दिखाई दे रहा है हमें, question number forty nine, dash is an alloy of P B and S N which has a low melting point. देखिए इनमें से कौन सा ऐसा अलॉय है जो लेड और टिन का बना होता है और उसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। तो देखिए आपको चार दिख रहे हैं, ब्रास, ब्रोंज, प्यूटर और सोल्जर। मैंने आपको प्यूटर के बारे में नहीं बताया हुआ, इसे छोड़ दो, कभी पूछा भी नहीं जाएगा। ब्रास, ब्रोंज और सोल्डर तीनों आपको पता है। ब्रास मतलब पीतल, और पीतल आपको याद है, पीतल क्या होता है, पिताजी, है ना, पिताजी याद आया, पीतल की ट्रिक थी पिताजी, और पीतल किसका बनता है, ता यानी कि तांबा, कॉपर, और जी यानी कि जिंक, तो यानी कि ब्रास तो आंसर होगा नहीं। ब्रोंज देखते हैं, ब्रोंज मतलब कांसा, कांसे से याद आया आपको संकी कुत्ता, संकी कुत्ता, संकी का मतलब क्या हुआ, संकी का मतलब हो गया टिन। अरे यार ये तो लग रहा है आंसर, लेकिन कुत्ते का मतलब क्या हो गया, कॉपर, तो ये आंसर भी नहीं होगा, ब्रोंज भी नहीं होगा। ठीक है भाई, ये दोनों ही नहीं है, प्यूटर है ही नहीं, तो आंसर सोल्जर चला गया। अब सोल्जर की मैंने ट्रिक क्या कराई थी, मैंने बोला था सोल्जर मूवी देखी है किसी ने, नहीं देखी तो देखो। सोल्जर मूवी में कौन होते हैं, सोल्जर मूवी में होते हैं पंजाबी सैनिक, सैनिक होते हैं सोल्जर मूवी में, वो भी सारे के सारे पंजाबी सरदार होते हैं सारे के सारे। तो पंजाबी से आ गया पीबी और सैनिक से आ गया एसएन, तो बस आपका आंसर निकल गया, आंसर आ गया ऑप्शन डी सोल्जर। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास जो कि साइंस से है वो क्या है, तो क्वेश्चन है कहाँ है भाई, साइंस का क्वेश्चन नहीं मिल रहा है हमें। यस, तो क्वेश्चन नंबर 64 हमें दिख रहा है, most of the sources of energy we use represent stored solar energy, which of the following is not ultimately derived from the sun energy. इन्होंने पूछा है इन चारों में से, पहले हिंदी में पढ़ लेते हैं। हमारे द्वारा प्रयुक्त अधिकांश स्रोत भंडारित सौर ऊर्जा दर्शाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अंततः सूर्य से ऊर्जा नहीं लेता। इन तीनों चारों ऑप्शन में से ये पूछा है कि कौन सा हमें सन से एनर्जी नहीं देता। तो पहले आपको जियोथर्मल एनर्जी, जियोथर्मल एनर्जी पृथ्वी के गर्म होने से होती है। ठीक है, जैसे जैसे पृथ्वी का तापमान बढ़ता है एनर्जी बनती जाती है। तो पृथ्वी का तापमान क्यों बढ़ेगा, सनलाइट की वजह से, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। बायोमास, बायोमास यानी कि जो हम खाते पीते हैं वो सारा बायोमास ही है, तो वो सारा भी सन की वजह से ही उसमें एनर्जी आती है। विंड एनर्जी, हवा की एनर्जी, विंड एनर्जी जो होती है वो देखिए जैसे कि वैसे तो आप देखो विंड एनर्जी हवा की वजह से होती है, लेकिन हवा का डायरेक्शन भी किस पर निर्भर करता है, सनलाइट पर निर्भर करता है ना कहीं ना कहीं, तो विंड भी नहीं आएगा, लेकिन न्यूक्लियर एनर्जी इसका आंसर चला जाएगा। न्यूक्लियर एनर्जी जो होती है वो परमाणु के टूटने और जुड़ने से बनती है, ठीक है, तो आंसर चला गया न्यूक्लियर एनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास बस दो ही क्वेश्चन पेपर करेंगे आज के आज के वीडियो में, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर तीन पेपर करके वीडियो खत्म करेंगे, यानी कि सीरीज खत्म करेंगे, ठीक है, क्योंकि पांच पेपर तो इस क्लास में होने से रहे और फिर लंबी वीडियो तो आप देखना भी पसंद नहीं करते ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो साइंस का क्वेश्चन मुझे और कोई नज़र नहीं आ रहा है भाई, यहाँ पर हो गया फिर, यानी कि मैं बोल सकती हूँ हमारा ये वाला पेपर ख़त्म, ठीक है। इंग्लिश हिंदी आ गई है भाई, ये पेपर होता हो गया है ख़त्म। अब हमारे पास बचे हैं सिर्फ और सिर्फ तीन पेपर जो कि हैं अगेन तीन पेपर बचे हैं दो नवंबर के इवनिंग शिफ्ट के तीन पेपर बचे हैं, पेपर टू, पेपर थ्री और पेपर फोर। फिर हमारी सीरीज़ हो जाएगी ख़त्म, यानी कि आपको नौ पार्ट मिल रहे हैं Haryana police के अंदर, जिसके अंदर आपकी पूरी की पूरी सीरीज़ खत्म हो जाएगी, ठीक है। I hope ये सीरीज़ आपको बहुत यूज़फुल लग रही होगी, और कोई भी चीज़ आप चाहते हो, कोई भी पेपर का सोल्यूशन आप चाहते हो तो बिना झिझक के आप लोग मुझे बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। telegram channel है वहाँ पर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम चैनल है वहाँ पर जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है तो आप लोग कहीं पर भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको कम्युनिटी पोस्ट के अंदर डेली के डेली क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। डेली के आपको तीन चार तीन चार क्वेश्चन मिलते हैं कम्युनिटी पोस्ट के अंदर। आप लोगों को मैं यही बोलूँगी कि जो भी वो क्वेश्चन करता है बहुत अच्छी बात है, वहाँ पर आपकी प्रैक्टिस चल रही है, और जो वो नहीं कर पाता ना वो प्लीज़ टाइम निकाले और करे। ज़रूरी नहीं है आप हर बार क्वेश्चन देखो, मतलब कि आज मैंने तीन क्वेश्चन डाले हैं तो ज़रूरी नहीं है कि तीन तीन टाइम पे देखो। आप रात को अपना फ़ोन उठाओ पाँच मिनट के लिए, और पाँच मिनट आपको सिर्फ पाँच मिनट चाहिएगी। देखो क्यों पाँच मिनट चाहिएगी, देखो तीन क्वेश्चन कम्युनिटी पोस्ट पे है, तीन मिनट आपकी वहाँ गई, ठीक है। एक मिनट आप telegram channel को दो क्योंकि वहाँ पर कोई अपडेट आपको मिल सकता है, ठीक है। और एक मिनट आप इंस्टाग्राम को भी दे सकते हो क्योंकि वहाँ पर भी आपको अपडेट या क्वेश्चंस मैं वहाँ पर भी डाल रही हूँ, ठीक है। क्वेश्चंस हो गई और शॉर्ट्स भी मैं आगे शुरू कर दूंगी इंस्टाग्राम के ऊपर भी डालना, ठीक है। तो आप लोग अलग अलग जगहों से अपना डाटा इकट्ठा कर सकते हो, ठीक है। हर वैरायटी की चीज़ें आपको मिलेगी। इसके अलावा आपको इन तीन क्वेश्चंस की शॉर्ट्स के अंदर शॉर्ट्स के अंदर इन तीनों क्वेश्चन की क्वेश्चन की डिटेल भी आपको मिलती है, तो आप वहाँ पर शॉर्ट्स भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। वो आपके लिए ही बनाए गए हैं ताकि आप कम टाइम पे ज़्यादा चीज़ें सीख सकें, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता भाई सारे के सारे क्वेश्चन आप पढ़ें। तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं ना वो मैं कम्युनिटी पोस्ट में डाल के उसकी शॉर्ट्स बना के आप लोगों को प्रोवाइड करवा रही हूँ सिर्फ आपके लिए, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और take care, thank you, bye bye.